जिससे सिद्धार्थ वेल्कम बैक तो आर चैनल्टल इस आज मैं आपको बताने वाला हूँ तीन ऐसे टिप्स जिसको फॉलॉ करके आप अपने ब्रीएप प्लिस सब्सक्राइब कर ले और साथ ये साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली कोई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके क्या आप ऐसे इंसाने जो अपने फैट को लॉस करना चाहता है क्या आप ऐसे इंसाने जो अपने मुसल्स को गेन करना चाहते हैं क्या आप ऐसे इंसाने जो पिछले कई महीनों से कोशिस किये जा रहे हैं लेकिन आप उसमें सफल नहीं हो पा रहे हैं तो आज मैं बताने वाल रूड रहे हैं आप जीम में जाए या कलब में जाए आप कहीं। इस प़ीडारर लेकिन आप exercise करने से हमारा मुसल्स जो है वह गैन होता है और exercise करने से हमारा जो fat है वह loss होता है तो बहुत सारे योग यह सोच रहे हो सोच रहे होंगे कि हम पिछले 6 मैने से पिछली एक साल से जीम जा रहे हैं लेकिन हमारा fat loss नहीं हो रहा है या फिर हमारा muscles gain नहीं हो रहा है तो मैं आपको बता दू ऐसा कितना दिन हुआ है कि जीम से निकलते वक्त आपने अपने आप से कहा हो कि आज तो मेरी फट गई आज तो मेरी हालत खराब होगी आज तो मैं कुछ करने लाइक नहीं रहा उसे कहते हैं ट्रेनिंग उसे कहते हैं workout तो ऐसे workout करें ऐसा training करें तो आपका 100% fat से fit होंगे आप और आपका muscles भी gain होगा tip number two nutrition देखिए हमारे fat जो होता है वह हमारे hormone के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है काब जो होते हैं वह energy के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं और जो protein होता हुआ हमारे मात्रा में काम कर पाती है इसके अलावे vaitamins है और kreteen है बहुत सरे यह से चीज है जो न्यूट्रेंस में आते हैं तो मैंने vaitamins के ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाया है आने वाले वीडियो में इनपोर्टेंट ए टीपी यह जो रेस्ट हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ज़्यदध ज़रूरी है हमें 24 घंटे में 8 घंटे तो सोना ही चाहिए अब क्या होता है कि हम 8 घंटे सोते हैं तो हमारे जो बॉड़ी है जो हमारी मसल्स होती है जब हम वर्कॉट करके निकलते हैं तो हमारी मसल्स टूटी हुई रहते हैं, हम अब बॉडी को प्रोटीन देते हैं, और प्रोटीन के बाद हमारी मसल्स फिर से रिकवरी होने लगती है , अब सेम प्रोशेस होता है सोने के बाद भी सारे दिन में आखिरकार हम लोग कोई नो कई अक्टिवीटी कर रहे होते हैं लेकिन सोने के वक्त हम कोई activity नहीं कर रहे होते हैं इसके लिए हमारी body जो है जो भी muscles होती है वह बहुत अच्छे से recovery हो पाते हैं रात को सोने के वक्त भी बहुत अच्छे से muscles recovery होती है और दूसरा सबसे बड़ा चीज हम जब सोते हैं तो हमारी body में natural testosterone level बूश्ट होता है जो कि हमारे human body के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है हम इंसान में में वह number one hormone पाए जाते हैं और यह female में estrogen hormone पाए जाता है तो इसका balance में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो यह थी मेरी 3 tips जिसको follow करके आप अपने muscles को gain भी कर सकते हैं और आप अपने fat को loss भी कर सकते हैं अगर आपको nutrition के बारे में नहीं पता तो मैंने protein carbs और fat के बारे में वीडियो बनाया हुआ है end of the screen आपको देखने को मिल जाएगी वीडियो के खतम होते होते आपको वह screen पे मिल जाएगी देखने को या फिर मैं इस आई button पे भी लगा दूंगा तो यह तिन टिप्स फॉलो करके आप अपने muscles को gain भी कर सकते हैं आप अपने fat को loss भी कर सकते हैं मैं guarantee देता हूं 100% यह work करेगा signature करवालो मेरे से अंगुठा लगवालो तो आज की इस वीडियो में गाईज इतना ही तो यह वीडियो मेरा कैसा लगा comment box में comment करके जरूर बता लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और साथ इसाथ बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं तक हमारे आने वाली कोई वीडियो आप तक असानी से पहुंच सके तब तक लिए टाटा बाइबाई एन टेक केर